36 गड़ के जित्ते भी स्टूडेंट है आप सभी स्टूडेंट को मैं बताना चाहता हूं कि 36 गड़ में पटवारी के 301 और चात्रवा साधिक्षक के 390 पदो पर जो है बहुत बड़ी भरती निकल कर आया है जैसे कि आप से भी लोगों को तो पता ही है कि 36 गड़ में पटवारी के 301 पोस्ट जो है निकल चुका है अब बारी है 36 गड़ में चात्रवा साधिक्षक के 390 पोस्ट की बारी है कि 36 गड़ में चात्रवा साधिक्षक के 390 पदो पर जो भरती होना है वो भरती जो है कब होग सदिक्षक जो 390 पोश्ट निकलने वाले उसमें अप्लाई कर सकेंगे या फिर नहीं और इस वीडियो में आप सभी को मैं बताऊंगे कि आप जो है किस तरह से छात्रवास सदिक्षक भरती परिक्षक की तैयारी कर सकते हैं और इसमें सबसे ज्यादे इंपोर्टन्ट होता है कंप्यूटर यदी आप कंप्यूटर में बहुत अच्छे से माक्स लाते हैं 50 माक्स चांपेले कंप्यूटर से आता है तो आपका शैलेक्षण हो जाएगा और आप वाइं शात्रवास से दिक्षक बंद सकते हैं और आपको हुष्टल वार्टन भरती परिक्षक के एक्धा किस तरह से करना है, cut up, कितना जा सकता है, और आपको कौन कौन से books आपको पढ़ाई करना चाहिए, जिससे आपकी तैयारी बहुत अच्छे से based level की हो जाए, जिससे आप शात्रवाज भरती पर इक्षथ exam को crack कर सके, qualify कर सके और आपका selection हो जाएगा, तो complete details के लिए वीडियो क होना चाहिए बारवी जो है बोर्ट से होना चाहिए आयू सीमा की बाद करें तो मीनिमम आपका ठारा बार से होना चाहिए मैक्जिमम के बाद करें तो शालीस वर्स है से लिए उसके बहुतस परिक्षा के लिए अब को Lawan को अमünden बटाता हूं, से पढ़ना चाहिए कितना जाएगा आगे मैं आपको बताता हूं 16 गण में स्लेबस की बात करें तो चात्रवा सदीक्षक भरती परीक्षा में कुल 150 प्रश्ण पूछे जाते हैं जो कुल 150 अंको का होगा यानि प्रत्यक प्रश्ण के लिए आपको एक अंक जो है दिया जाएगा और इसमें निगेटिव मार्किंग यानि माइनस मार्क होता है वन बाइ उत्ता ही टिक करते हैं और चाहे तो दुक्का लगाते भी हैं तो सिर्फ 10 क्यूस्टन ही लगाई है उससे जादा नहीं लगाई फिर आपका सिलेक्षन होने से कोई रोक नहीं पाएगा तो चार क्यूस्टन गलत करने पर आपका पांच नंबर कट जाता है आप स्लेबस की नहीं बात करते हम तो कम्प्यूटर से अकेले सिर्फ रेट आएगा उसमें अकेले कंप्यूटर से पचास उंकों का पचास प्रशनों पूछे जाते हैं तो हिंदी से आपके एगजामे से बीशंकों का बीश परश्न और गड़िस से बीशंकों का बीश परश्न जो है पूछ जाएंगे तो कुल इस तरह से 150 परश्न जो है आपके चात्रवास अधिक्षक भरती परिक्षब में पूछ जाते हैं आपको पूरे डिटेस्ट बताता हूं कि इन्दे में इंगलिश मे गड़ित में कौन-कौन से कंप्यूटर में कौन-कौन से टॉपिक से आपके एक्जामे प्रश्ण पूछे जाएंगे और इसमें सबसे इंपॉर्टन बाट यह होता है कि छात रवसे धिक्षक में आपको 50 मार्स के क्वेस्टन जो है कंप्यूटर से पूछे जाते हैं उसमें से आपको 25 मारस के जो है 25 नमबर लाना आपको अनिवारी होता है यदि आप 50 में 25 नमबर नहीं लाते तो आपका सेलेक्षन नहीं होगा चाहें आप पाकिस सब्सेक्ट में कितने भी अच्छे नंबर की ओना लाएं तो इसमें आपको 50 में 25 जो है लाना अनिमार है तो कंप्यूटर के स्लेबस के बात करें तो इसमें आपका कंप्यूटर का प्रचय कंप्यूटर के उप्योग कंप्यूटर के समाने जनकारी कंप्यूटर के प्रमुख भाग जैसे CPU, Input Device, Output Device की जनकारी प्रिंटर के प्रकार आपका जैसे Ink, Jet, Laser, Jet, Printer, Dot, Metrics, Printer से भी प्रकार के प्रिंटर के जनकारी आपको होना चाहिए साथ ही आपको अपरेटिंग सिस्टम के बारे में MS Office में आपको MS Word, MS Excel, MS PowerPoint, MS Access के बारे में जनकारी होना चाहिए साथ ही internet, search engine, web browser, shortcut keys जैसे Ctrl plus A, Ctrl plus Z, Ctrl plus X, Ctrl plus Z justify करने के लिए Ctrl plus C copy करने के लिए Ctrl plus V paste करने के लिए तो shortcut keys आपको पता होना चाहिए साथ ही full farm पता होना चाहिए जैसे HTTP, Hypertech, Transfer, Protocol और URL, Uniform Resource, Logator, CPU, Central Processing, Unit तो इन सभी का full farm पांप को पता होना चाहिए हिंदी के बात करें तो हिंदी में आपका पूरा व्याक्रान आए जैसे स्वार्वंजन वर्तनी वचन का संग्या शर्वना विस्वेशन क्रिया प्रयोग समास रश्न एवां प्रकास संधी के जानकारी उपसरगम प्रत्य तत्सम तद्भाव देश्च परियावाची विलो पूरा वही शमान्य ज्ञान में आपका पूरा राश्टी अंतर राश्टी पूरा शमान्य ज्यान जो है आपके एक्जाम में पूछे जाएंगे खेल कूद के बारे में अब मैं आपको बताता हूं पूरा बूक लिष्ट जिसे आप पढ़ाई करेंगे उन बूक से तो पूरी जानकारी जो है बेसिक से अच्छे से समझाया और एक्स्प्लेइन उसमें किया गए तो आपको च्छतिस गड़ के लिए च्छतिस गड़ विश्विष्ट अध्यान हरी राम पटेल सर्का आपको कंपेडिशन एकैडमी का लेना है वहीं बात करें समसाही की घटना क dai violence के अधम किलें अरच्टि of heaveast के लिए आज को किते में रिलीस ओता है सम्हांने हो इसके बात कर नेंच्टोरियुंस बहुति के लिए पडर करते इंग्लीश के लिए इसके आपको English की पूरी जयनकारी मिल जाएगा Hindi के बात करें तो Hindi के लिए आपको deviation Academy का बुक लेना है और अब first और last बात करें computer के लिए तो computer में 50 marks पूछे जाते हैं तो computer के लिए best book है computer एक परिचे जिसमें आपको computer की पूरी basic जानकारी बहुत अच्छे से मिल जाएगा तो आप जो है ले शक्ते हैं जिसे आपके तयारी जो है बहुत अच्छे से हो जाएगा तो इस तरह से तयारी आप जो है कर सकते हैं तो मैंने आपको पूरा बता दिया और cut-up की बात करें कि cut-up जो है कि 115 और HD category वाले students 100 और HD category वाले students यादि 90 भी लाते हैं तो उनका selection हो जाएगा आपका selection होने से कोई रोक नहीं पाए गया तो I hope कि जितने भी जानकारी मैंने आप सभी को दिया वो सभी जानकारी आपको पसंद आए तो मिलते हैं next video में so thank you